नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। रेस्टोरेंट में कई बार लोग खाना ऑर्डर करते हैं, उन्हें ठंडा खाना मिलता है, खाने में कीड़े मिलते हैं, इस तरह के मामले तो बहुत आए हैं। लेकिन केरला के तिरूवनंतपुरम से एक ऐसा मामला आया है जो बेहद शॉकिंग है। यहाँ पर एक फैमिली ने खाना तो ऑर्डर किया, लेकिन खाना ऑर्डर करने पर रेस्टोरेंट से जो कुछ मिला वो बेहद चौंका देने वाला था, भयानक था और डरा देने वाला था। यहाँ पर खाने की जगह सांप की खाल भेज दी गई। तिरूवनंतपुरम के नेदुम नगर स्थित एक फैमिली ने वहां के शालीमार होटल से खाना ऑर्डर किया था। खाने का जब पार्सल आया तो उन्होंने पार्सल खोलना शुरू किया। इस पार्सल को बहुत सारे अखबारों से लपेटा गया था। अखबार खोलते चले गए, बहुत समय लगा उसे खोलने में क्योंकि कभी खाने की पैकिंग इस तरह होती नहीं थी। लेकिन फिर भी फैमिली को लगा कि शायद रेस्टोरेंट का यही तरीका है खाने को पैक करने का, तो वो खोलती चली गई। लेकिन जब पूरा पैकेट खोला तो उसमें से निकली सांप की कैचुली। खाने की जगह सांप की खाल देखकर पूरी फैमिली सन्न रह गई और डर गई। इसके बाद फैमिली ने पुलिस में कंप्लेंट की, जिसके बाद food अथॉरिटीज ने शालीमार होटल पर रेड करी और किचन जब चेक किया तो पता चला कि किचन बेहद गंदा है और वहां पर बहुत ज़्यादा गंदगी फैली हुई है। food अथॉरिटीज़ ने तुरंत इस रेस्टोरेंट पर ताला लगा दिया और सफाई के मापदंड को फॉलो करने के लिए कहा है। अब जब तक इन मापदंडों के तहत रेस्टोरेंट की सफाई नहीं की जाती तब तक इस होटल को खोला नहीं जाएगा। आपको बता दें कि ऐसा ही मामला कुछ ही दिन पहले सऊदी अरब से आया था, जहां पर बाथरूम से एक रेस्टोरेंट चलता था और बाथरूम में समोसे तले जाते थे और इस रेस्टोरेंट में खुलेआम कॉकरोचेस और चूहे घूम रहे थे, खाने के ऊपर चूहे घूम रहे थे, खाना खा भी रहे थे और वही खाना लोगों को परोसा जाता था, जिसके बाद उस रेस्टोरेंट पर भी ताला जड़ा गया। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।